Hi guys, welcome back to another video. आज हम कक्षा ग्यारहवीं बिजनेस स्टडीज चैप्टर नंबर पांच इमर्जिंग मोड ऑफ बिजनेस, यानी सबसे छोटा, सबसे आसान और फ्री के नंबर लेने वाले चैप्टर को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक पूरी तरीके से समाप्त करेंगे। अगर आपको इस चैप्टर को फटाफट पांच मिनट के अंदर कवर करना है तो ऊपर आई बटन में वीडियो है, अगर नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, दोनों जगह से जाके अपना काम कर सकते हो। बट अभी अपनी कुर्सी की विधि को टाइट कर लो, क्योंकि ये चैप्टर में क्या-क्या है ये आपको बताएंगे और क्या-क्या जरूरी है ये भी समझाएंगे। तो चलिए चैप्टर को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक खत्म करते हैं। शुरुआत करते हैं इस चैप्टर के नाम से, इमर्जिंग मोड ऑफ बिजनेस। पहले हमें ये समझना जरूरी है कि हम कौन से बिजनेस के बारे में बात कर रहे हैं। देखो यहां पर इस चैप्टर में हम जिस बिजनेस के बारे में बात कर रहे हैं वो है इमर्जिंग मोड्स वाले, यानी ऐसे धंधे जो कि नए-नए डेवलप हो रहे हैं, जो अभी-अभी बिजनेस करने के नए-नए तरीके आ रहे हैं। जैसे पहले अगर तुम्हें कोई चीज चाहिए तो तुम क्या करते थे, अपने पास वाली दुकान पे जाते थे, उनसे ले आते थे। अच्छा, उसके पास नहीं मिल रही तो थोड़ी दूर वाली दुकान पे जाते थे, उनसे ले आते थे। उसके पास भी नहीं मिल रही तो पापा को बुलाते थे और उनके साथ थोड़ी और दूर वाली दुकान जाते थे, वहां से ले आते थे। और अगर वहां पे भी वो नहीं मिलती तो फिर मन मार के चुपचाप बैठ जाते थे। पर आजकल ये सिस्टम हो गया है पूरी तरीके से खत्म। अगर कोई बड़ा सामान चाहिए जो आपके एरिया में नहीं मिलता तो फटाक से खोलो अमेज़न और ऑर्डर कर लो। और अगर कोई ऐसा सामान चाहिए जो आपकी पड़ोस की दुकान में भी मिल जाएगा तो फटाफट से खोलते हैं हम ब्लिंकिट या कोई और वेबसाइट और फटाक से ऑर्डर कर लेते हैं, दस मिनट में वो घर आ जाती है। तो ये क्या है, ये बिजनेस करने के नए तरीके हैं। तो इस पर्टिकुलर चैप्टर में हमें वही इमर्जिंग मोड यानी कि नए और बदलते हुए तरीकों के बारे में पढ़ना है जो बिजनेस को पूरी तरीके से बदल रही है। ठीक है, चलिए तो अब इस इमर्जिंग मोड को पढ़ने के लिए हमें दो टर्म्स के बारे में क्लियर होना पड़ेगा कि क्या मतलब होता है। एक है ई बिजनेस और एक है ई कॉमर्स। बेसिकली इन दोनों को एक जैसा देखा जाता है पर ये दोनों अलग-अलग है। कैसे अलग है, पहले समझो ई बिजनेस। ई बिजनेस का मतलब होता है बिजनेस थ्रू इंटरनेट। सिंपल भाषा, बिजनेस थ्रू इंटरनेट, यानी इंटरनेट की सुविधा का इस्तेमाल करके अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो उसको ई बिजनेस कहते हैं। अगर आप पुराने तरीके से बिजनेस कर रहे हैं तो उसको ट्रेडिशनल बिजनेस कहते हैं। पर आज हम ई बिजनेस और उसके फायदे में ज्यादा इंटरेस्टेड हैं। ठीक है, so what is e business, यानी बिजनेस के सारी एक्टिविटीज को आप इंटरनेट के मीडियम से करेंगे। अब समझना, बिजनेस की सारी एक्टिविटीज में सिर्फ बेचना और खरीदना नहीं होता।
बिजनेस में बहुत सारी चीजें होती हैं। कौन-कौन सी चीजें होती हैं? कस्टमर सपोर्ट सर्विस भी आती है, साथ-साथ में मार्केट का एनालाइज करना भी आता है, स्वॉट एनालिसिस भी आता है, यानी कि स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, अपॉर्चुनिटी क्या है, थ्रेट क्या है, फीडबैक लेना भी आता है, नए कस्ट-, नए प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर को जानकारी देना भी आता है, और इसके साथ-साथ सामान बेचना भी आता है। तो business considered of many things, ठीक है। So e business conduct industry, trade या कॉमर्स से रिलेटेड सारी एक्टिविटी, वो सब ई बिजनेस का ही एक पार्ट है। ये तीनों चीजें आप चैप्टर नंबर वन के अंदर पढ़ चुके हो। इंडस्ट्री कितने प्रकार की होती है, ट्रेड में क्या-क्या आता है और कॉमर्स के अंदर क्या-क्या हो रहा होता है, ट्रेड, ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, ये सारा का सारा काम हम जब इंटरनेट के थ्रू करते हैं तो वो ई बिजनेस की कैटेगरी में आता है। इस कैटेगरी के अंदर एक छोटा सा पार्ट है जिसको हम बोलते हैं ई कॉमर्स। क्या बोलते हैं? E commerce. What is e commerce? E commerce is simply a part of e business, जिसके अंदर हम जब भी अपने कस्टमर से या अपने सप्लायर से कनेक्ट करते हैं तो कंसीडर करें किया जाता है। यानी कि जब भी मैं अगर मान लो बिजनेसमैन हूँ, मैं अपने कस्टमर से बात कर रहा हूँ, कोई नए प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ या फिर उनसे फीडबैक ले रहा हूँ या फिर अपने सप्लायर से बात कर रहा हूँ, तो ये जो पार्ट है ये ई कॉमर्स के अंदर आता है। और जबकि ई बिजनेस एक पूरा कंप्लीट ग्लोब है, ठीक है। तो इस बात को क्लियर रखना कि हम ई बिजनेस के बारे में बात कर रहे हैं, सिर्फ बेचने खरीदने की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब जो ये ई बिजनेस है इसका स्कोप कहाँ तक है, मतलब ये कितने दायरों में फैला हुआ है, तो आपको आपके चैप्टर में चार दायरे पढ़ने हैं, B to B, B to C, C to C और इंट्रा बी। सर ये क्या बोले जा रहे हो? अरे बहुत आसान है। सबसे पहला B to B, B to B. अब ये टू का मतलब क्या है? बी से बी तक, इसका मतलब ये होता है, यानी बिजनेस से बिजनेस तक, यानी खरीदार भी बिजनेसमैन है और बेचने वाला भी बिजनेसमैन है। सर बिजनेसमैन कब खरीदता है? अरे बिजनेसमैन भी खरीदता है। आप अगर अमेज़न देख रहे हो ना तो आपके लिए अमेज़न अलग है, मेरे लिए अमेज़न अलग है। कैसे अलग है सर बताना जरा। मेरे पास जो अमेज़न अकाउंट है वो अमेज़न बिजनेस अकाउंट है, यानी कि मैं अमेज़न का एक बिजनेस पार्टनर हूँ, मेरी किताबें जाती है अमेज़न पे, ठीक है। इसके साथ साथ जब भी मैं कोई प्रोडक्ट अमेज़न से खरीदता हूँ तो अमेज़न उसको बी टू बी लिखता है कि भाई हमने किसी और बिजनेसमैन को ये सामान बेचा है जो इस सामान को यूज करके आगे अपने कस्टमरों को बेचने वाला है। हमें डिस्काउंट भी मिलता है अमेज़न से अगर हम बल्क ऑर्डरिंग करते हैं तो। ये अमेज़न का एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। इसी तरीके से सिंपल भाषा में मान लो कि एक, अ, चेयर बनाने की फैक्ट्री है, ठीक है। अब मुझे चेयर बनानी है लकड़ी की, तो मुझे कहीं ना कहीं से रॉ मटेरियल लाना पड़ेगा, या तो मेरी खुद की फर्म है जो कि जाके पेड़ काट देती है, नहीं है तो मैं क्या करूँगा, किसी ऐसी फर्म जिसका काम है लकड़ियाँ तोड़ के लाना, तो मैं उसको कनेक्ट करूँगा और उसको बोलूँगा कि भाई तू मुझे ये सामान बेच दे।
तो समझना, इस पर्टिकुलर एग्जांपल में बेचने वाला जो है उसके पास लकड़ियाँ हैं, वो भी एक बिजनेसमैन है, और मैं भी उन लकड़ियों का कुछ नहीं करूँगा, मैं उनको से चेयर बनाऊँगा और उसको आगे कस्टमर को बेचूँगा। तो यहाँ पर मैं भी एक बिजनेसमैन हो गया। तो इसको कहते हैं बी टू बी कॉमर्स या B to B business. Both buyer and seller are businesses. ये तब होते हैं जब किसी प्रकार का कोई कोलैबोरेशन हो रहा हो, ठीक है, कोई टेंडर मांग रहे हो, डिस्ट्रीब्यूशन करना हो, या मैन्युफैक्चरर आगे बेच रहा हो किसको, अपने डिस्ट्रीब्यूटर को, ताकि वो आगे उसको सेल आउट कर दे। ठीक है, जैसे अमेज़न फॉर फर्म्स, फर्म्स के लिए अमेज़न अलग होता है। जैसे मान लो आपने कोई सामान खरीदा तो आप उस पर जीएसटी क्लेम नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि सर आप तो कस्टमर हो, पर मैं अगर अमेज़न से कोई सामान खरीदता हूँ ना तो मुझे उसमें जितना भी जीएसटी देना पड़ता है वो सब मुझे रिटर्न आ जाता है, क्योंकि मैं एक फर्म हूँ। उसके लिए अमेज़न बिजनेस के अंदर आपको अपना बिजनेस रजिस्टर करना पड़ता है। समझ में आ गया? क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट आता है बी टू सी, यानी बिजनेस टू कस्टमर। ये सिंपल मीडियम है जहाँ पर एक बिजनेस जो है अपने कस्टमर से डायरेक्टली बात कर रहा है। सिंपल, मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ये हो गया बी टू सी मोड। बेचने वाला बिजनेसमैन है और खरीदने वाले डायरेक्टली कस्टमर है, including selling, after sale service, promotion and other marketing services also. खरीदना बेचने के साथ साथ यहाँ पर आफ्टर सेल सर्विसेज भी आता है, फीडबैक लेना भी आता है, प्रमोशन करना भी आता है। मैं कोई और मार्केटिंग कर रहा हूँ तो वो भी बी टू सी की कैटेगरी में ही आ रहा होता है। अच्छा, इसी मॉडल ने एक और मॉडल को जन्म दिया है जिसको हम बोलते हैं सी टू बी मॉडल, यानी कस्टमर टू बिजनेस। कभी-कभी कस्टमर भी बिजनेस से बात करना चाहता है। कब करना चाहता है? जब उसको किसी प्रकार का कोई फीडबैक देना हो। क्या देना हो? फीडबैक। जैसे उसने कोई सामान खरीदा, उसको बहुत ज्यादा पसंद आ गया, जैसे आपने हमारी माइक्रो की बुक ली और आपको बहुत ज्यादा भागा, सर इतना आसान समझा रखा है आपने, तो आप क्या करोगे? आप 5 स्टार रेटिंग दोगे या फोन करोगे, बोले सर मजे आ गए, लिटरली काम बहुत सॉलिड हो गया। तो ये क्या है कि बी टू सी है, कस्टमर, सी टू बी है, कस्टमर बिजनेस के पास आया है और वो उनको फीडबैक दे रहा है। समझ में आ गया? चलिए थर्ड प्रकार का जो स्कोप है वो कहलाता है सी टू सी, यानी कि बेचने वाला भी कस्टमर है और खरीदने वाला भी कस्टमर है। सर ऐसा कब होता है? अरे कभी सोचो, तुमने सेकंड हैंड माल बेचा है किसी को, तुम्हारे पास मान लो फोन है, वो पुराना हो गया, अब तुम क्या चाहते हो, उस फोन से छुटकारा पाना चाहते हो, तो तुमने कहीं ऐड डाल दिया ओएलएक्स पे, तो ओएलएक्स ने क्या किया, तुम्हें कस्टमर दिला दिया। तो अब आप भी कस्टमर हैं उस फोन के, और जिसको आप बेच रहे हैं वो भी कस्टमर है उस फोन का। तो ये हो गया C to C model, market system for sale of used goods and services. It involve सेलिंग ऑफ ओल्ड प्रोडक्ट या यूज्ड बुक या फिर एंटीक आइटम या सेकेंड हैंड फोटोज, मतलब इन शॉर्ट जो आपने पहले खरीद लिया है, आप कस्टमर बन के आपने उसको यूज करके आगे बेचने की कोशिश की है। इनमें जो प्लेटफॉर्म काम आते हैं वो हैं OLX, और आप अब तो बहुत सारी कंपनियां हैं जो कार के साथ भी यही काम करती है कि भाई मुझे गाड़ी बेचनी है, आपके पास कोई कस्टमर आए तो मुझे फोन कर देना, तो आप भी कस्टमर हो। उस प्लेटफॉर्म ने क्या करा, जैसे उसके पास कस्टमर आया उसने आपको फोन कर दिया, तो कस्टमर टू कस्टमर बात हो गई, बीच में प्लेटफॉर्म ने अपनी फीस ले ली है। ये क्या हो गया, कस्टमर टू कस्टमर बिजनेस। ये सब नए नए डेवलप हो रहे हैं, अभी पहले नहीं थे ये सब, अभी डेवलप हुआ है। कस्टमर टू कस्टमर कहां था, ये तो अभी बनने लगे हैं। और चौथे और आखिरी आते हैं इंट्रा बी। सर इंट्रा बी मतलब इन बिटवीन बी या in my own B. In my own B, B मतलब बिजनेस। यानी कि मान लो मेरी ऑर्गेनाइजेशन बहुत बड़ी है, ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन, बीस हजार एम्प्लॉइज है। अब क्या होता है, जब ऑर्गेनाइजेशन बड़ी हो जाती है ना, तो अगर मुझे कोई सामान इधर से उधर उठा के ले जाना है, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट ले जाना, तो वो भी इशू होता है। इशू किया जाता है कि भाई ये प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में कोई रबड़ पड़ा हुआ है, पेन पड़ा हुआ है, पेंसिल पड़ा हुआ है, ये जो है सेल्स डिपार्टमेंट में जा रहा है, सब कुछ लिखा होती है उसमें एक एक चीज की। ये कहलाता है इंट्रा बी, जब एक फर्म के अंदर एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में सामान जा रहा है। फर्ज करो जो अपन ने एग्जांपल लिया था लकड़ी की चेयर वाला, उसके अंदर मेरी ही कंपनी के कुछ डिपार्टमेंट है जो पेड़ काटते हैं या लकड़ी लेकर आते हैं। तो अब अगर मैंने उनसे लकड़ी लेके फर्नीचर बनाया तो मैं कहीं तो लिखूंगा ना इस बात को कि भाई इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट से मैंने सौ किलो लकड़ी ली है और उससे फर्नीचर बना है, ताकि ये लिखित में रहे कि भाई उसने आज पांच सौ किलो काटी थी, सौ किलो ही दी तो चार सौ उसके पास होनी चाहिए स्टॉक। तो ये जो ट्रांसफर होता है, ये जो एंट्रियां होती हैं, इनको हम बोलते हैं intra B. Both the parties belong to same firm. भाई मेरा ही प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, मेरा ही मैन्युफैक्चरिंग है, बस प्रोडक्शन वाले ने मैन्युफैक्चरिंग से सामान ले लिया है। Only dealing with its supplier, employees etcetera. ठीक है, मेरे एम्प्लॉइज हैं, मैं उनसे बात कर रहा हूं, उनसे फीडबैक ले रहा हूं, तो यहाँ एम्प्लॉइज भी इसी ऑर्गेनाइजेशन के हैं, मैं भी इसी ऑर्गेनाइजेशन का हूं। तो ये क्या हुआ, इंट्रा बी, यानी फर्म के अंदर ही बात चल रही है। ये मदद करता है आपको कोऑर्डिनेशन बूस्ट अप करने में, डिसीजन लेने में, क्योंकि अगर आप अपने एम्प्लॉय से डायरेक्टली बात कर रहे हो तो जो भी प्रॉब्लम होगी वो इंस्टेंट सॉर्ट हो सकती है, तो आपका कम्युनिकेशन बढ़ जाएगा, कोऑर्डिनेशन बढ़ जाएगा। ठीक है, तो ये वो सारे स्कोप हैं जो कि नए नए डेवलप हो रहे हैं या इंटरनेट के थ्रू आजकल ज्यादा चल रहे हैं। ठीक है, अब अपन आगे बात करते हैं फायदे कि ये इंटरनेट के थ्रू बिजनेस करने का क्या फायदा होता है। आज हम भी इंटरनेट के थ्रू जो है आप तक वीडियो पहुंचा रहे हैं। इंटरनेट के थ्रू ही आप हमारी बुक जो है अमेज़न से ऑर्डर कर सकते हो या फिर हमारी Website से ले सकते हो हमारी हेल्प बुक। इनके फायदे क्या क्या है? तो अगर कुछ स्टैंडर्डाइज फायदों की बात करें, सबसे पहला Ease of formation and lower investment. भाई ज्यादा खर्चा नहीं होता, फटाफट बन जाता। इंटरनेट आजकल जियो बाबा की मेहरबानी से काफी ज्यादा सस्ता हो गया था पहले, अब आप थोड़ा थोड़ा महँगा हो गया, बट हाँ काफी ज्यादा सस्ता है। देखो क्या होता है, अगर मुझे अपनी दुकान लगानी तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे पहले वो दुकान ढूंढनी पड़ेगी, कहाँ लगानी है वो देखना पड़ेगा, उस दुकान को की मरम्मत करनी पड़ेगी, उस दुकान की पगड़ी देनी पड़ेगी, मतलब इन शॉर्ट एक पेमेंट सिक्योरिटी डिपॉजिट कराना पड़ेगा, फिर मंथली किराया होगा। मतलब बहुत ज्यादा पैसा लगने के बाद मैं गल्ले पे बैठूँगा जहाँ से मैं पहला कस्टमर देखूँगा। पर ऑनलाइन के अंदर ऐसा कोई भी काम नहीं होता। मुझे क्या करना है, आज यूट्यूब चैनल खोला, आज से ही काम शुरू, तो बहुत आसानी से बन जाता है और इन्वेस्टमेंट भी ज्यादा नहीं लगती है। कन्वीनियंट है भाई। आज आपको अमेज़न से ऑर्डर करना है तो आप क्या देखते हो, सुबह हो रही है, दोपहर हो रही है, शाम हो रही है, रात हो रही है, कुछ देखते हो? कुछ भी नहीं देखते। सब जब इच्छा करेगी हम अमेज़न से ऑर्डर करेंगे, जब इच्छा करेगी हम जोमेटो से ऑर्डर करेंगे। कंपैरेटिवली यहाँ पर ज्यादा लंबे समय तक आप कन्वीनियंट हो ऑर्डरिंग करने के लिए या सर्विस लेने के लिए। अब ऐसा कभी भी नहीं होता ना, अमेज़न बोला भाई रात के दो बज गए भाई, अब मैं ऑर्डर नहीं लूँगा, बाय नाउ का बटन हटा दो। आप रात को तीन बजे भी ऑर्डर करो, चार बजे भी ऑर्डर करो, ऑर्डर हो जाएगा। पर इसके एवज में अगर आपको जूते चाहिए अमेज़न से तो आप रात को चार बजे ऑर्डर कर सकते हो, अगले दिन आ जाएँगे। पर अपने पड़ोस वाली दुकान के पास जा सकते हो रात को चार बजे, भाई जूते चाहिए, खट खट करके नहीं बुला सकते ना, वो मारेगा पहले जूते फिर देगा बाद में, ठीक है। तो ये चीज ट्रेडिशनल बिजनेस में पॉसिबल नहीं थी, पर अब जो है आप चौबीस घंटे काम कर सकते हो। स्पीड बहुत फास्ट हो गया सब कुछ। आजकल तो भैया दस मिनट में डिलीवरी भी हो जाती है फोनों की भी। तो इस बिजनेस ने स्पीड बहुत ज्यादा प्रमोट की। इंटरनेट के थ्रू बिजनेस होने से सबसे बड़ा फायदा है कि आपकी ग्रोथ भी है कहीं यहाँ पे ग्रोथ, हाँ यही लिख देना इसके आगे कि ग्रोथ भी जो है ना वो बहुत स्पीडली हो जाती है, आपकी अप्रोच पूरी वो खुल जाती है। आज अगर मैं एक छोटी सी दुकान लेके अपने शहर में बैठूँगा तो आसपास के एक किलोमीटर का एरिया ही कवर करूँगा। पर अगर मैं ऑनलाइन एक दुकान लेके बैठा हूं, आप कहां से देख रहे हो इस वीडियो को? मैं राजस्थान अजमेर से वीडियो बना रहा हूं, आप कहां से देख रहे हो? सोचो हमने कितने दूर से कनेक्ट कर लिया। ये कैसे पॉसिबल है? ई बिजनेस के थ्रू। ग्लोबल रीच है आपकी, पेपरलेस सोसाइटी है, नो पेपर। टेस्ट भी मुझे लेना तो मैं यही ले लूँगा तुम लोगों का, ज्यादा कोई टेंशन नहीं है। तो पेपरलेस काम हो जाता है और कहीं कुछ लिखने की जरूरत नहीं, सब कुछ ऑनलाइन डिजिटल फॉर्मेट में ही सेव हो जाता है। एट लास्ट खर्चा काफी कम लगता है, दुकान सेटअप नहीं करनी है, पगड़ी किसी को नहीं देनी है, अगर कुछ लेना है तो छोटा मोटा दो पांच सौ हजार रुपए का सब्सक्रिप्शन लो और सॉफ्टवेयर यूज करना शुरू कर दो। तो ये क्या है, ये काफी ज्यादा फायदे हैं इस ई बिजनेस के, कस्टमर को भी और यहां तक कि सेल्समैन को या बिजनेस ओनर को भी। अब इसको थोड़ा सा कंपेयर करते हैं क्योंकि यही है जो आपके पूछा जाता है। इस चैप्टर में आपकी दो चीजें पूछी जाएंगी, या तो B to B, B to C में से कोई एक चीज, या फिर ट्रेडिशनल बिजनेस और ई बिजनेस के बीच का कंपैरिजन।
तो यहाँ पर हमने इन टोटल 10 ऐसे डिफरेंस लिए हैं, 10 ऐसे पॉइंट लिए हैं जिनको हम कंपेयर करेंगे कि भाई ट्रेडिशनल बिजनेस, पुराने समय के बिजनेस में या दुकान वाले बिजनेस में क्या होता है और ऑनलाइन बिजनेस में क्या होता है, इन दोनों में क्या फर्क है और कैसे काम करता है। रियल लाइफ एग्जांपल लेके ही चल रहे होंगे, ठीक है। ये सब कुछ आपको हमारे नोट्स में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। सबसे पहले बात करते हैं की डिफरेंस का बेस है फॉर्मेशन, बनाना। तो ई बिजनेस को बनाना कंपैरेटिवली काफी ज्यादा आसान होता है, बस आपको एक दो बटन दबाने हैं, थोड़ी बहुत टेक्निकल नॉलेज चाहिए और आप कभी भी ई बिजनेस खोल सकते हो। देखो ग्राहक आएंगे नहीं आएंगे वो बात अलग है, बट दुकान तो खोल ही सकते हो। जबकि ट्रेडिशनल बिजनेस जो है, दुकान खोलने वाला जो सिस्टम था पुराना वाला, उसके अंदर ये सारी पॉसिबिलिटी नहीं होती। आपको एक रुपए की टॉफी की भी अगर दुकान खोलनी है ना तो भी दो चार लाख पांच लाख का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, तब जाके आपका वो सेटअप पूरा ओके होगा। तो ट्रेडिशनल बिजनेस को खोलना थोड़ा मुश्किल होता है, जबकि ई बिजनेस को खोलना कंपैरेटिवली आसान हो जाता है। पर्सनल टच एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ई बिजनेस की। आज एक बात बताओ, आज हो सकता है आप लोगों ने अमेज़न से पांच सात लाख का सामान खरीद लिया हो, जोमेटो से हर दूसरे दिन आप ऑर्डर कर रहे हो, पर क्या जोमेटो वाला आपको जानता है? क्या अमेज़न वाला आपको जानता है? कोई नहीं जानता, यहां तक कि आप भी उनको ढंग से नहीं जानते। ई बिजनेस की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि यहां पर्सनल टच नहीं होता। जबकि ट्रेडिशनल बिजनेस में जाओ, आप अपनी पड़ोस की दुकान छोड़ो, दूसरे शहर के भी किसी दुकान के पास तीन बार चले जाओ दुकानदार के पास, चौथी बार तो उसको ऐसे ट्रीट करेगा जैसे आप उसके जवाई मारे, आओ सर बैठो ना यार, आप ही की दुकान है, कैसी बात, आपसे महंगा लूंगा क्या। तो पर्सनल टच जो है वो ट्रेडिशनल बिजनेस में आ जाता है क्योंकि एक ह्यूमन एलिमेंट जुड़ जाता है, जबकि ई बिजनेस में पर्सनल टच नहीं आ रहा होता है। अगर बात करें सेटिंग अप कॉस्ट की, कि डेवलप करने के लिए जो कॉस्ट लगती है, तो इसके अंदर तो कोई कॉस्ट होती नहीं है, बहुत ही मिनिमम कॉस्ट होती है, जबकि इसके अंदर कॉस्ट ऑफ डेवलपमेंट है, कॉस्ट ऑफ सेटिंग अप काफी ज्यादा होती है, काफी सारे लीगल पेपर्स, फॉर्मेलिटी, लाइसेंसेस, ये सब लेने पड़ते हैं, यहाँ कंपैरेटिवली बहुत कम लेने पड़ते हैं। अगर चलाने की बात करें तो ऑपरेटिंग कॉस्ट मतलब बिजनेस को चलाने का खर्चा, तो यहां पर ट्रेडिशनल बिजनेस में पुराने तरीके में ये बहुत हाई होता है। आपकी मान लो कोरोना आया, तीन चार छह महीने आठ महीने सारी दुकानें बंद रही, और सरकार के कहने के बावजूद भी मोर देन 80% लोगों ने अपनी जेब से किराया भरा। मैंने भरा पांच लाख रुपए का किराया, पांच, मैं उस समय ऑफलाइन पढ़ा रहा था, ऑफलाइन पढ़ा रहा था, पचास साठ सत्तर हजार रुपए का किराया जा रहा था हमारा हर महीने। आप मना कर लो, वो कहेगा भैया यार नहीं मेरे को तो दे दो, वरना कोई बात नहीं आप छोड़ दो। अब आप छोड़ नहीं सकते क्योंकि आपको पता नहीं कि ये लॉकडाउन कब खुलेगा। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, इसको चलाना बहुत भारी होता है, जबकि ऑनलाइन बिजनेस को चलाना थोड़ा सा इजी होता है। मेरे को नहीं करना बिजनेस, ठीक है, आउट ऑफ स्टॉक बटन दबा दिया, खत्म हो गया। तो उसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट काफी लो है, जबकि इसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है वो काफी ज्यादा बड़ी है। अच्छा एक चीज और है, इसके अंदर जो है ना सामान बनता भी फटाफट है और जरूरत पड़ने पे वापस भी आ जाता है। रीफिलिंग बहुत इजीली होती है। जैसे मान लो मेरी मैगी जो है बेच रहा हूं मैं और मैगी खत्म हो गई, तो मुझे पहले डिस्ट्रीब्यूटर को फोन लगाना पड़ेगा, वो आगे फोन लगाएगा, फिर एक दो दिन में वो आएगा, फिर सप्लाई देके जाएगा। इसमें तो क्या है, बना फटाफट बना, ऑनलाइन ऑर्डर ले ले तो, तो आ जाए, दो दिन पीछे भेज देंगे, ऑर्डर आ जाता है। तो ये थोड़ा सा इजी पड़ जाता है। अगर फिजिकल एग्जामिनेशन बात करें तो यहाँ पॉसिबल नहीं है। आज आप अमेज़न से कोई भी सामान मंगाते हो तो आप उसको सिर्फ देख सकते हो, टच नहीं कर सकते, उसको फील नहीं कर सकते। जबकि अगर अपनी पड़ोस की दुकान से जाके कपड़े लेके आओ, आप टच भी करोगे, फील भी करोगे, खींच के भी देखोगे, पहन के भी देखोगे, उसके बाद लोगे। तो ई बिजनेस के कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम है और यकीन मानो मुझे भरोसा है कि आने वाले दो तीन सालों में ना सब खत्म हो जाएगा। मतलब ये ई बिजनेस वाले लोग अपने घर आके कपड़े ट्रायल करा के जाएंगे, देखना इतना खतरनाक है। ईज ऑफ एक्सपेंशन काफी ज्यादा इजीली एक्सपेंड हो रहा है। आज हमने लाइव एग्जांपल बता रहा हूं, आज से तीन महीने पहले हम लोगों ने हमारी हेल्प बुक्स लॉन्च करी। ऐसी किताबें जो आपकी सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगी। ट्वेल्थ क्लास का तो पूरा कोर्स देते हैं हम, इलेवेंथ क्लास में सिर्फ माइक्रो देते हैं, क्योंकि बाकी सब चीजें तो हो जाती है, माइक्रो प्रॉब्लम देती है। मैंने स्टार्ट किया था इतने से कमरे से, मतलब मैं जैसे यूं खड़ा हो रहा हूं ना, यूं खुल जाऊं बस इतना बड़ा कमरा था। आज मैंने पंद्रह फीट बाय अट्ठारह फीट का एक पूरा गोदाम ले रहा हूं, उसमें पूरी किताबें भरी हुई हैं और वो रोज जा रही है, रोज नहीं आ रही। इतनी जल्दी एक्सपेंड हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? आप सभी के प्यार से। प्रोडक्ट अच्छा है, आप सभी उसको पहचान रहे हैं और साथ साथ में रीच अच्छी है तो इजीली ले लेते हैं। जबकि अगर कोई दुकान होती तो भाई मेरा ऑपरेशन कॉस्ट इतनी हैवी है, पहले मैं उसको कैसे सेट करूंगा, रोज का खर्चा निकालूंगा, फिर घर का खर्चा, आज ग्राहक आया कल नहीं आया, क्या करूं। तो यहां पर एक्सपेंशन करना थोड़ा मुश्किल होता है, जबकि ये इजी हो जाता है। नई दुकान खोल ली, कोई यूट्यूब चैनल खोल लो, the Gaurav Jain motivation, the Gaurav Jain CUET, कुछ भी खोल सकते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट, ह्यूमन रिसोर्स की रिक्वायरमेंट, यहां पर आपको चाहिए क्वालिफाइड बंदा। ई बिजनेस में क्वालिफाइड बंदा चाहिए जिसको टेक्नोलॉजी की जानकारी हो, जो टेक्नोलॉजी को समझता हो, उसके हिसाब से कार्य करता हो। जबकि ट्रेडिशनल बिजनेस में ठीक है चल जाता है, स्किल लेबर ही चाहिए होती है। आपने देखा होगा मेडिकल की दुकानों के बाहर लिखा होता है एक लड़के की आवश्यकता है, बारह से सोलह साल की उम्र होनी चाहिए, दस हजार रुपए तक का पैसा दे देंगे हम उसको। ये क्या है, यहां पर ट्रेडिशनल बिजनेस में इतना ज्यादा टेक्निकली एफिशिएंट बंदा नहीं चाहिए होता, जबकि ई बिजनेस में बहुत चाहिए होता है। मतलब इतने सारे सॉफ्टवेयर होते हैं, उन सबको एक साथ सेट करके रखना पड़ता है, तो वो काफी ज्यादा मुश्किल काम होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें रिस्क, तो इसमें ज्यादा रिस्क है, इसमें कंपैरेटिवली लेस रिस्क होता है। क्यों ज्यादा रिस्क है? इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि पर्सनल टच नहीं है, आप जानते नहीं हो उसको। तो अगर कोई प्रॉब्लम परेशानी आती है आप कस्टमर के साथ, तो आप उसके पास जाके बात नहीं कर सकते। आज अमेज़न से आप कोई भी सामान खरीदते हो, मैं एज अ सेलर बता रहा हूं, तो अमेज़न आपको एक फैसिलिटी देता है, रिटर्न कर दो।
कर दो रिटर्न, कोई क्या वजह, कोई वजह नहीं, ऐसी कर दो, इच्छा कर रही रिटर्न करने की। आप सोचो सेलरों के लिए कितना नुकसान का काम है। हमने पहले सामान पैक करा, पैक करके आप तक पहुंचाया, अब आपने बोला यार छोड़ना यार मेरा काम हो गया वापस कर दे। आपको पता है उसका जो खर्चा है वो सेलर का लगता है। वो जब सामान रिटर्न आता है उससे सेलर की रेटिंग खराब हो जाती है, और सेलर कभी भी कस्टमर को कॉल ही नहीं कर सकता, अमेज़न नंबर ही नहीं देता, तो सेलर पूछ भी नहीं सकता भाई क्या दिक्कत हुई, क्यों मना करा तूने। तो इसमें रिस्क बहुत ज्यादा है और आप जानते नहीं हो तो एकदम से अगर कस्टमर बंद हो गए कल क्या करोगे? ट्रेडिशनल बिजनेस में तो होता है ना कि भाई चलो ठीक है आज आपके पास नहीं है, आज कम कस्टमर है, तो क्या है कल आ जाएंगे, दुकान तो यही है अपनी, दिखती तो है लोगों को। साथ साथ में दस बीस कस्टमर ऐसे हो जाते हैं जिनको हम जानते हैं, और शर्मा जी इस बार राशन नहीं लिया आपने, नहीं मैंने आपके लिए अलग से मंगवाए थे, बहुत बढ़िया वाले चावल मंगवाए और दाल तो इतनी शानदार है कि ऐसा लग रहा मोती है मोती, आप जानते हो उनको, तो आप अपने कस्टमर को बुला सकते हो। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ट्रेडिशनल बिजनेस में जो होती है वो है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल। यहाँ पुराने तरीकों में बहुत सारे इंटरमीडिएटर्स होते हैं, मतलब मैन्युफैक्चरर से डिस्ट्रीब्यूटर के पास, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर के पास, होलसेलर से रिटेलर के पास, फिर आपके पास आता है, जो कि बहुत लंबा चेन हो जाता है, तो प्राइस बढ़ जाता है। जबकि ऑनलाइन के अंदर क्या होता है भाई, सीधे फैक्ट्री से आपके घर पे डिलीवरी होगी, काम खत्म। आज आपको पता है अमेज़न पर, पर बता रहा हूं, पर प्रोडक्ट थर्टी टू फोर्टी परसेंट का मार्जिन लेता है अमेज़न। आप सोचो सौ रुपए अगर आपने कोई सामान खरीदा ना तो चालीस रुपए अमेज़न के होंगे, सेलर को नहीं मिलेंगे हर सामान पे। आज अगर हम साढ़े तीन सौ रुपए की किताब बेचते हैं ना तो थर्टी परसेंट गिन लो, गया। अभी थर्टी परसेंट में दस बारह परसेंट होता है उसकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वगैरह, बाकी उसका कमीशन होता है। अब एक चीज को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, अमेज़न पे तीस परसेंट चालीस परसेंट मार्जिन देने के बाद भी सेलर वही है। क्यों नहीं जा रहा वहां से? क्योंकि सबसे बड़ा फायदा है कि इंटरमीडिएटर्स नहीं है ना, डिस्ट्रीब्यूटर को सामान बेचना उसका कमीशन खत्म, उसकी ट्रांसपोर्टेशन खत्म, होलसेलर को भी नहीं बेचना उसका कमीशन ट्रांसपोर्टेशन खत्म, रिटेलर को भी नहीं बेचना, सीधा कस्टमर आएगा पेमेंट करेगा, काम खत्म। इसलिए आप देखते हो कि दुकान पे मिलने वाला सामान जो आपके पड़ोस की दुकान पे मिल रहा है उसकी रेट और अमेज़न की रेट बराबर सी होती है, क्योंकि हमारा जो मैन्युफैक्चरर जो सामान बनाने वाला है वो बोलता है यार मेरे को रिटेलर को बेचना है या अमेज़न बेचना है, अपने लिए तो सेम मार्जिन आ रहा है। तीस चालीस परसेंट ये लोग भी खा जाते हैं बीच में, तीस चालीस परसेंट अमेज़न भी खा जाते हैं। पर फायदा यह है कि यहाँ से आप डायरेक्टली सब चीजों के ऊपर कंट्रोल रख सकते हो। और सबसे आखिरी, बिजनेस साइकिल इसके अंदर बहुत छोटी होती है और इसकी बिजनेस साइकिल बहुत बड़ी। जैसे मान लो आज मैंने सामान बनाया, मेरा नमकीन की फैक्ट्री है अपने, तो मैंने आज सामान बनाया, अगले पंद्रह दिन बीस दिन में वो सामान डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाएगा, अगले पंद्रह बीस दिन में होलसेलरों के पास जाएगा, अगले पांच सात दिन में रिटेलरों के पास जाएगा। फिर आपने खरीदा खरीदा नहीं खरीदा नहीं खरीदा, तो यानी कि आपका पैसा मेरे पास तक आने में तीन महीने लग गए, है ना। अब वापस सामान बनाने के लिए मुझे पैसा चाहिए होगा, तो ये जो है ना पैसा फंसा के भी रखता है और आपका जो बिजनेस है उसकी साइकिल बड़ी होती जाती है, यानी कि बनने से लेकर के कैश में कन्वर्ट होने तक का जो टाइम है वो बहुत लंबा हो जाता है, तीन महीना, चार महीना, छह महीना। और इस वजह से ऐसा होता है कि भाई मेरे दो करोड़ का सामान मार्केट में है तो मेरी जेब में बीस लाख रुपए भी नहीं है, क्योंकि वो जब दो करोड़ का बिकेगा तब पैसा आएगा, तक मैं फकीर हूं। पर जबकि ऑनलाइन में क्या है, ऑर्डर आया बढ़ाना शुरू कर, बढ़ाते रहे, ऑर्डर आया बढ़ा देंगे, ऑर्डर नहीं आया नहीं बढ़ाएंगे। तो यहां पर तो इंस्टेंट हो जाता है। अमेज़न सात दिन के अंदर कर देता है पेमेंट, तो आपने ऑर्डर किया सात दिन में पैसा आ गया, काम खत्म हो गया। तो ये क्या है, इसके अंदर जो साइकिल है बिजनेस की यानी कैश कन्वर्जन की, वो काफी ज्यादा छोटी है। समझ में आ गया, क्लियर हो गया। तो बालको ये आपका चैप्टर पूरी तरीके से हो गया है समाप्त। हाँ, इतना ही चैप्टर है, इसके अलावा चैप्टर में कुछ भी नहीं है। कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो मुझे बता दे। और जाने से पहले बालको एक नंबर लिखा देता हूं, लिख लो, seven six nine double zero four one two five six, ये मेरा Whatsapp नंबर है। कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी, कोई भी नोट्स, कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए आप Whatsapp कर दीजिए, इस नंबर को सेव कर लेना। आप मैसेज करोगे तो मैं भी इस नंबर को सेव कर लूंगा, ताकि आपकी ग्यारहवीं के साथ साथ बारहवीं में मचाएंगे, तहलका मचाएंगे। अभी पहले ग्यारहवीं कर लो, बारहवीं के लिए तो नेक्स्ट लेवल के प्लान है अपने, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।